आखिर OCD आपको ही क्यूं हुई आप बहुत बार मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि सर हमें ही OCD क्यूं हुई आज इसका जवाब आपको मिलने वाला है जैसे अगर आपका इम्यून सिस्टम कमजोर हो तो आपको बिमारी हो ही जाएगी ऐसे ही जिस इंसान का एंग्जाइटी लेवल हाई हो तो उसको किसी ने किसी परकार की OCD हो ही जाएगी कैसे जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा मैं हूँ राजेंदर जोदपूरिया मनोवेग्यानिक काउंसलर और आपके लिए खुश खबरी है दिसंबर महिने में साथ दिवस्ये ओप लाइन वरक्षोप हम सिर्शा हर्याना में कर रहे हैं इस वरक्षोप में गीता थेरपी के दवारा सभी परकार की OCD का समाधान बताया जाएगा आपको ही OCD हुई इसके पीछे कारण है आपका हाई एंग्जाइटी लेवल कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिनके अंदर चिंता का स्तर काफी जादा होता है वो छोटी छोटी गटनाओं से बहुत जादा चिंतित हो जाते हैं मामूली से विचारों से भी प्रेशान हो जाते हैं और मन ही मन बहुत बार उन विचारों को कट करते हैं या उनसे उलसते रहत तो इस चक्कर में उनके अंदर चिंता का स्तर बढ़ जाता है और बढ़े वे चिंता के स्तर में ही किसी ने किसी परकार की OCD डेवलप हो ही जाती है जैसे आपका इम्यून सिस्टम कमजोर है रोग परतिरोज शमता कमजोर है तो आपको सर्दी जुखाम या अन्य कोई वाइर बहुत जल्दी पकड़ लेगा आप बिमार हो जाएंगे इसी परकार आपका चिंता का स्तर अगर अधिक है तो आपको गंदगी वाले विचार भी पकड़ सकते हैं आपको बिमारी वाले विचार भी पकड़ सकते हैं ऐसे में आपको HIV से रैवी से खत्रा मैसूस होने लग या आपको भगवान से समंधित डर वाले विचार भी पकड सकते हैं मनत के विचार आएंगे या भगवान से समंधित सजा वाले विचार आएंगे या किसी ने किसी परकार के sexual विचार आपको प्रेशान करेंगे जिस इनसान का चिंता का स्तर जितना ज़्यादा अधिक होता है उस इनसान को किसी भी परकार के विचार कभी भी पकड़ सकते हैं एक्सिडेंट के विचार पकड़ सकते हैं तमाम तरह के विचार उसी इंसान को जादा पकड़ेंगे उसी इंसान को जादा सच्चे लगेंगे जिसका एंग्जाइटी लेवल हाई होगा तो आपको OCD हुई है इसके पीछे कारण है आपका एंग्जाइटी लेवल हाई होना अगर आपका anxiety कम हो जाए अगर आपकी चिंता कम हो जाए चिंता का स्तर कम हो जाए तो आप पूरी तरह ठीक हो जाएंगे हिपनो थेरपी, CBT, सिर्मत, भगवत, गीता थेरपी और mindfulness थेरपी आपकी चिंता ही तो कम करती है आपके चिंता के स्तर को कम कर देती है और आप ठीक हो जाते हैं मुझसे आप कभी भी बात कर सकते हैं